अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो, क्वेश्चन बैंक 2016 सेकेंड सिटिंग में पूछे गए मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के लिए सभी ऑब्जेक्टिव का सही आंसर की जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देख सकते हैं। देखिए, परीक्षा में क्वेश्चन बैंक का बहुत महत्व होता है। अगर आप एक भी साल का क्वेश्चन बैंक देख लेते हैं तो पाँच मार्क आपका फिक्स हो जाता है। अगर आप सभी वर्षों के क्वेश्चन बैंक को देख करके जाते हैं तो आपका जो है कि अस्सी प्रतिशत सवाल यानी चार सौ मार्क आप जो है कि निश्चित रूप से लाएंगे, यानी अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट मार्क लाएंगे ही, क्योंकि क्वेश्चन बैंक से ही अस्सी परसेंट मार्क का जो है कि सवाल रहेगा। देखिए, सभी वर्षों का सॉल्यूशन हम जो है कि चढ़ा दिए हैं। आप इस वीडियो के जो है कि डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, या नहीं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के वीडियो को ढूंढिए, आपको जो है कि सीरियली वीडियो मिलेगा। तो अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा है कि 2016 एनुअल यानी वार्षिक परीक्षा गणित और सेकेंड सिटिंग यानी द्वितीय पाली में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसी का ऑब्जेक्टिव है। क्वेश्चन बैंक में बहुत ऑब्जेक्टिव का आंसर गलत भी रहता है, तो इसलिए यहाँ पर हम सोल्यूशन करके एक्सप्लेन करके दे रहे हैं ताकि विद्यार्थी समझ भी जाए। अगर आंसर गलत है तो आप लोग सुधार भी ले। देखिए एक में क्या है, कह रहा है कि इनके बीच की दूरी होगी, तो दूरी निकालने की आराम से निकाल सकते हैं। बिंदु क्या है, दो तीन है और आपको जो है कि माइनस दो तीन है, इनके बीच की दूरी यानी इस बिंदु और इस बिंदु के बीच की दूरी, तो क्या होगा, वो होता है ई माइनस दो में से ई दो को घटाइए तो माइनस दो माइनस दो इनका होल स्क्वायर जोड़, फिर तीन में से तीन को घटाइए तो तीन माइनस तीन इनका होल स्क्वायर। तो देखिए माइनस दो माइनस दो तो दो दो क्या हो गया चार, चार चौके सोलह, तीन में से तीन गया जीरो। तो अब देखिए सोलह में जीरो को जोड़ेंगे तो क्या होगा, सोलह ही होगा। और सोलह का वर्गमूल क्या होता है, चार। तो अब देखिए चार हो गया इसका आंसर, यानी चार इकाई इनके बीच की दूरी है। एक का बी चार। अब कह रहे कि यदि द्विघात बहुपद जी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस एक्स जोड़ चार के शून्य का अल्फा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा। तो देखिए मूलों का योग बराबर होता है माइनस बी बटे ए, तो बी का मान यहाँ पर देखिए एक्स में जो गुना होता है वही बी का मान होता है, एक्स स्क्वायर में जो गुना होता है वो ए का मान होता है, तो बी का मान यहाँ पर माइनस ए माइनस एक हो गया, और माइनस से गुना होगा तो प्लस एक, एक बटा एक तो एक। तो देखिए ऑप्शन सी में है, तो दो का सही ऑप्शन आपको होगा सी। क्वेश्चन नंबर देखिए तीन, कह रहा है कि दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात चार अनुपात नौ के अनुपात में है, तो इनकी त्रिज्या का अनुपात होगा। जब आपको क्षेत्रफल दिया रहे त्रिज्या का अनुपात पूछे तो इनका वर्गमूल निकाल देना, तो चार का वर्गमूल दो और नौ का वर्गमूल तीन, तो दो अनुपात तीन ऑप्शन बी में है। तो तीन का सही ऑप्शन आपको होगा बी, दो अनुपात तीन, तीन का सही ऑप्शन आपको हो गया बी। अगला क्वेश्चन अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार, कह रहा है कि sec square theta minus one का मान है, तो देखिए sec square theta minus one का मान होता है वो आपको होता है टेन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है, तो टेन स्क्वायर थीटा बराबर होता है sec square theta minus one, ये फॉर्मूला है।
अब क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए कह रहा है कि एल समांतर एम हो तब डी का मान क्या होगा, तो इस डी का मान पूछ रहा है। तो देखिए इसका योग इसका योग 180 डिग्री के बराबर होगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, three D plus fifty plus two D plus twenty बराबर वन एट जीरो, तो वन हंड्रेड एटी हो गया। उसके बाद देखिए three D plus two D, तो ये क्या हो गया आपको फाइव डी हो गया। उसके बाद देखिए पचास बीस, ये आपको सत्तर बराबर एक सौ अस्सी, तो इनको देखिए फाइव डी, इनको इधर लाइए, एक सौ अस्सी में से सत्तर घटेगा तो एक सौ दस हो गया। और भाग दीजिए तो बाईस पंचे एक सौ दस, तो देखिए पाँच का सही ऑप्शन आपको होगा ए, बाईस डिग्री। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि यदि ई कोई घटना हो तो पी प्लस पी यहाँ पर नोट होता का मान होगा वो आपको एक होता है, जो ऑप्शन बी में है। देखिए मिसप्रिंटिंग है, इनको सुधार लीजिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि तीन चार सात दो सात छः सात नौ का बहुलक होगा। तो देखिए बहुलक वही होता है जो संख्या सबसे अधिक बार आता है। देखिए सात जो है कि अधिक बार आ रहा है, एक दो तीन, सात तीन बार आ रहा है, तीन देखिए तीन एक के बार आ रहा है, चार की बात कर ले तो ई भी एक के बार आ रहा है, दो की बात कर ले तो ई भी एक के बार आ रहा है, छः की बात कर ले तो ई भी एक के बार आ रहा है, नौ भी एक बार ही है, तो सात ही है जो सबसे अधिक बार आ रहा है। तो बहुलक मतलब क्या, बहुत, जो बहुत बार आता है वही बहुलक होता है, तो सात, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि एपी के प्रथम पद दो, सार्व अंतर तीन हो तो एपी के तीन पद होंगे। तो देखिए दो है तो दो से शुरू होगा एपी, प्रथम पद अगर दो है तो दो से शुरू होगा, तो दो तो इसमें भी आ गया, और सार्व अंतर तीन है तो तीन का अंतर होना चाहिए, तो दो में तीन जोड़ेंगे तो पाँच, तो यहाँ पर पाँच नहीं है तो छट गया, इसमें जोड़िए दो में तीन जोड़ेंगे तो पाँच, पाँच में तीन जोड़े तो आठ, यानी इसका ऑप्शन होगा बी। आठ का सही ऑप्शन आपको होगा बी। सार्व अंतर तीन तो मतलब क्या, इसके बीच का अंतर तीन होना चाहिए। अब क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है कि sine pi by four minus cos pi by four का मान क्या होगा। तो साइन पाई बाई फोर का मान one by root over two और कोस पाई बाई फोर का मान one by root over two, तो दोनों समान संख्या है, घटेगा तो जीरो होगा, तो नौ का सही ऑप्शन आपको होगा बी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, two pi r square theta होते हैं तीन सौ साठ। तो देखिए पाई आर स्क्वायर थीटा और बटा क्या हो गया तीन सौ साठ, तो दस का सही ऑप्शन आपको होगा डी। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या होगा, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए कह रहा है कि मूल बिंदु से P यहाँ पर है कि तीन माइनस चार की दूरी होगी, तो मूल बिंदु से कह रहे हैं, तो मूल बिंदु से निकालने के लिए हम आप लोगों को बार बार बता रहे हैं कि डायरेक्ट तीन तिया नौ, चार चौके सोलह, तो सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल पाँच।
देखिए तो ई डॉट डॉट में पाँच भरा जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहे कि ए पी दो पाँच आठ ग्यारह डॉट डॉट का नौवा पद होगा, तो इसका नौवा पद क्या होगा? देखिए नौवा पद पूछ रहा है तो ए नौ निकालेंगे, तो ए नौ बराबर क्या होगा, ए प्लस नौ है ना, तो एक घटा देना है तो आठ डी, याद रखिए आठ डी, तो ए का मान दो हो गया, जोड़ आठ हो गया, और डी सार्व अंतर होता है यानी पांच में से दो घटाएंगे तो तीन हो गया, यही डी होता है। तो आठ या चौबीस दो छब्बीस, तो देखिए ये डॉट डॉट में छब्बीस भरा जाएगा। अगला क्वेश्चन एपी का सवाल था, वर्ग चिन्ह बराबर क्या होता है, ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निम्न वर्ग सीमा बटे टू होता है। तो उस सीमा प्लस निम्न सीमा यानी ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निम्न वर्ग सीमा, तो ऊपरी हो गया तो अब क्या होगा, निम्न होगा, तो यहाँ पर भरा जाएगा डॉट डॉट में निम्न वर्ग सीमा। क्वेश्चन नंबर चौदह कड़े किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श की रेखा की लंबाई बराबर होती है। तो किसी भी बाह्य बिंदु से दो स्पर्श रेखा खींची जाती है वही उसकी लंबाई जो होती है बराबर होती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि दो वृत्तों के क्षेत्रफल चौदह अनुपात नौ के अनुपात में है, तो इसके त्रिज्या का अनुपात क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर आपको क्षेत्रफल दिया है और त्रिज्या का अनुपात पूछ रहा है, तो इसका वर्गमूल निकालना है। तो चौदह का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूटे के अंदर में रह जाएगा, नौ का वर्गमूल तीन निकलेगा, तो रूट ओवर चौदह अनुपात तीन हो गया। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि root over three tan theta बराबर वन, तो थीटा का मान क्या होगा? तो देखिए टेन थीटा बराबर क्या होगा, थ्री रूट ओवर थ्री इधर आ जाएगा तो one by root over three, तो one by root over three कितने डिग्री का मान होता है, तीस डिग्री का मान, तो थीटा का मान तीस डिग्री होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि C x square minus b x plus a के मूल अल्फा और बीटा हो तो अल्फा स्क्वायर जोड़ बीटा स्क्वायर बराबर व्हाट कर है, इसका मान क्या होगा, अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर का मान क्या होगा? तो देखिए इसका मान होगा b square minus two c a बटे सी ए स्क्वायर। अब अगला क्वेश्चन देखिए, टू थीटा बराबर क्या है, पाई बाई थ्री, तो यहाँ पर देखिए साइन थीटा का मान क्या होगा, तो देखिए टू थीटा बराबर पाई बाई थ्री है तो टू इधर आके गुना हो जाएगा तो पाई बाई क्या हो जाएगा सिक्स, यानी तीस डिग्री, तो साइन तीस डिग्री का मान क्या होता है वन बाई टू होता है। तो अठारह का सही ऑप्शन आपको हो गया, इसमें जो भरा जाएगा वन बाई टू। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि कार्तीय तल में किसी बिंदु चार माइनस पाँच के कोटि का मान होगा, तो कोटि का मान मतलब वाई का मान, तो ई भुज का मान हो गया ई कोटि का मान, भुज कोटि यानी माइनस पाँच, तो इसमें माइनस पाँच भरा जाएगा। कह रहा है कि एक समांतर श्रेणी चार दस सोलह बाईस अट्ठाईस का सार्व अंतर होगा, तो दस में से चार को घटाइए छः, तो इसमें भरा जाएगा छः, यही सार्व अंतर हो गया। तो इस प्रकार से इसमें जो है कि जितने भी सवाल थे ऑब्जेक्टिव टाइप को वो हमने सोल्व कर लिया है और आपने सही आंसर जान लिया है। जो सीरियली तैयारी चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाइए।
जो स्टूडेंट जो है कि इनको भी समझना चाहते हैं तो इनको समझ सकते हैं। चलिए इनको भी हम सोल्व कर देते हैं कैसे होता है इमा। तो देखिए आपको क्या समीकरण पहले दिया है, इक्वेशन पहले आपको लिख लेना है। ये है कि आपको C x square minus B x plus C A बराबर जीरो, ये चीज़ दिया है। तो यहाँ पर अल्फा स्क्वायर जोड़ बीटा स्क्वायर का मान पूछ रहा है व्हाट. तो देखिए आप लोग याद रखिए अल्फा जोड़ बीटा का होल स्क्वायर बराबर होता है अल्फा स्क्वायर जोड़ बीटा स्क्वायर प्लस होता है टू अल्फा बीटा, ये चीज होता है। तो याद रखिए अल्फा जोड़ बीटा, अल्फा जोड़ बीटा का मान होता है आपको होता है माइनस बी बटा ए। तो बी का मान माइनस बी है ये है तो प्लस बी हो गया, ए का मान सी है तो सी दे देंगे होल स्क्वायर, अल्फा स्क्वायर जोड़ beta square plus two alpha beta मतलब मूलों का गुणनफल होता है सी बटे ए, तो सी का मान ए है तो ए, उसके बाद देखिए ए का मान सी है तो यहाँ पर सी दे देंगे, हो गया। होने के पश्चात इनको इधर लाएंगे, इनको आपको इधर लाना है। तो यहाँ पर देखिए बी का स्क्वायर, ये सी का स्क्वायर हो गया, इधर आया तो टू ए बटे क्या हो गया सी हो गया। होने के बाद अल्फा स्क्वायर जोड़ बीटा स्क्वायर, तो भिन्न का घटो निकाल लेंगे तो एल सी एम सी स्क्वायर हो गया, सी स्क्वायर से सी स्क्वायर में भाग देंगे, एक इसमें गुना करेंगे तो बी स्क्वायर, सी से भाग देंगे तो भागफल सी आया, इसमें गुना करेंगे तो टू ए सी बराबर आपको हो गया अल्फा स्क्वायर जोड़ बीटा स्क्वायर। तो इसलिए इसका मान जो है कि B square minus two C A बटे सी स्क्वायर दिया है।